हरि बोलो, हरी हरि बोलो, हरी हरि बोलो जी। कैसे हैं आप सभी? मेरे लड्डू लाडो कन्हैया केशव, मेरे बिहारी लाला, मेरे गोपू लाला की असीम कृपा से आप सब बहुत अच्छे होंगे जी। जी तो सर्दियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और मेरे लाला लाली के पास में हीटर चल रहा है और कल रात में बारिश इतनी ज़्यादा हुई कि मैं तो बहुत ज़्यादा डर गई थी कि पता नहीं आज सुबह भैया को, माता रानी को मैं अपने स्नान करा पाऊँगी कि नहीं, लेकिन धूप अच्छी निकल आई थी तो मैंने अपने लड्डू बाबू लाडो को सुबह ही स्नान करा दिया। तो जी आज का जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा खास है। आज हम जानेंगे कि अब हम लड्डू बाबू लाडो को भोग लगाते समय घंटी क्यों बजाते हैं जी, और घंटी बजाना क्यों है आवश्यक। तो चलिए शुरू करते हैं आज के व्लॉग को। हरी बोलो, हरी हरी बोलो जी, हरी बोलो, हरी हरी बोलो, हरी हरी बोलो जी। जी तो ये देखिए मेरे बिहारी लाला, लड्डू बाबू लाडो, कन्हैया, केशव, किशोरी सभी लोग विराजे हैं, पूरा प्रॉपर ग्लव्स वगैरह पहन के भाई, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो जी चलिए शुरू करते हैं आज के व्लॉग को। आज जो जिस विषय पे हम चर्चा करेंगे वो है ये घंटी जो होती है भाई, ये घंटी क्यों बजाना अनिवार्य होती है मेरे नारायण की पूजन में, मेरे नारायण की जो जब भोग लगता है लड्डू बाबू को, कन्हैया को, तो ये घंटी क्यों बजाना ज़रूरी होती है। तो ये देखिए, सबसे पहले तो आप देखिए कि ये जो घंटी है, देखिए इनमें क्या, ये क्या बने हुए हैं, क्या आप लोगों ने कभी गौर किया है? ये जो घंटी है, घंटी के ऊपर ये जो बने हैं ये गरुड़ देव बने हैं। और गरुड़ कौन है? गरुड़ जो है वो मेरे नारायण, मेरे विष्णु भगवान के जो वाहन हैं वो हैं, ठीक है। तो जो घंटी है भाई, ये घंटी मेरे नारायण की जो वाहन है गरुड़, उन्हीं का अवतार माना जाता है इस घंटी को। तो नारायण मेरे कन्हैया की पूजन में घंटी जो है वो बहुत ही अहम भूमिका निभाती है, क्योंकि मेरे नारायण के अति प्रिय वाहन की वो अवतार है और इस वजह से हम घंटी का प्रयोग लाला की पूजन में, कन्हैया की पूजन में अवश्य अवश्य करते हैं। और जो घंटी बजाने के, देखिए अगर आप सुबह शाम मंदिर में अपने घंटी बजाते हैं, ठीक है, पूजन करते हैं, आरती करते हैं, घंटी बजाते हैं, तो आपके जो घर का माहौल है बहुत अच्छा रहता है। नेगेटिविटीज़ जितनी भी रहती हैं वो रहती ही नहीं है। नेगेटिव जितनी भी नेगेटिविटीज़ वगैरह होती हैं सभी कुछ दूर हो जाती हैं जी। तो ये तो बात हो गई कि घंटी जो है वो कौन है और उनके जो मुख्य जो मुख्य आप उनके कह सकते हैं जो कार्य हैं वो क्या है। अब मैं आपको बताती हूँ कि मेरे लड्डू बाबू के, मेरे कन्हैया के भोग में घंटी बजाना क्यों अनिवार्य है जी।
तो कन्हैया के भोग में घंटी बजाना इस वजह से अनिवार्य है क्योंकि देखिए, जब मेरे कन्हैया, मेरे लाला माखन चुराने अपने सखाओं के साथ में गोपियों के पास जाते थे, तो मेरे गोपी जो जितनी भी गोपियाँ रहती थीं, मेरे कन्हैया पहले वो नहीं समझ पाती थी कि भाई ये आखिर क्या बात है कि हम लोग जैसे ही अपने माखन को और दही को रखते हैं, वैसे ही ये माखन हमारा, हम जब शाम को दोपहर को देखते हैं तो वो होता ही नहीं है हांडी में। आखिर ये कौन लेके जाता है, कौन चोरी कर रहा है? फिर उन लोगों ने क्या किया, माखन को देखिए इस तरीके से टांगना शुरू कर दिया जी। जब उन्होंने इस तरीके से माखन को टांगना शुरू कर दिया तो उन्होंने कहा कि आखिर कैसे ये माखन आ, कौन खाता है, ये कहाँ जाता है, ऐसे तो कोई भी नहीं ले पाएगा। लेकिन फिर भी मेरे कन्हैया, मेरे लाला इतने शैतान, अपने सखाओं के साथ में फिर भी माखन और मिश्री को वो खा लिया करते थे। अब एक बार सारी गोपियों ने और यशोदा मैया ने, माँ यशोदा भी के पास, माँ यशोदा भी इसी सोच में रहे कि आखिर ये सारा माखन, क्योंकि उनका भी माखन ऐसे ही रोज चोरी हो जाया करता था। तो भाई फिर हुआ कि सब लोगों ने योजना बनाई कि क्यों ना जो हांडी है उसमें हम घंटी बांध देते हैं, जैसे ही कोई भी घंटी को, माखन को, हांडी को हिलाएगा, वैसे ही ये घंटी जो है वो बजने लगेगी। तो मेरे लाला इतने शरारती और इतने चतुर, उन वो जैसे ही हांडी के पास गए तो उन्होंने देखा कि अच्छा, तो सभी लोगों ने ये योजना बनाई हुई है भाई कि हम जैसे ही हांडी को उठाएंगे वैसे ही जो ये घंटी है वो बजने लगेगी। तो कन्हैया ने सभी को आदेश दिया कि पहले गोप जो उनके सखा हैं उनको माखन खिलाएंगे। तो वो हमेशा ही ऐसे करते हैं मेरे लाला, वो पहले अपने सखाओं को माखन और दही का भोग लगाने के बाद ही वो खुद खाते थे। तो सबको पहले अच्छे से वो खिलाते थे, फिर स्वयं खाते थे। तो अब क्या हुआ कि जब कन्हैया ने घंटी देखी तो कन्हैया ने, मेरे लाला ने घंटी को आदेश दिया कि एक घंटी जब तक कि मैं माखन और दही का भोग लगाऊंगा, मैं खाऊंगा, तब तक कि तू बजना नहीं। घंटी ने कहा जी बिल्कुल प्रभु, प्रभु की आज्ञा जैसी। अब भाई जैसे ही कान्हा ने, लाला ने सभी जो उनके सखा थे उनको माखन और दही खिलाया, तब तक तो घंटी ना बजी, बिल्कुल शांति से सब लोगों ने खूब अच्छे से माखन और दही खाया। लेकिन जैसे ही मेरे लाला दही और माखन खाने को हुए, बस वैसी ही घंटी बजने लगी। और तो वैसे ही कन्हैया ने घंटी से बोला कि तेरी कैसे तू क्यों बजी, मैंने तो मना किया था, ये तो मेरा आदेश था ना।
कि जब तक कि मैं दही माखन खाऊँगा, घंटी तुम नहीं बजना। तो घंटी ने कहा, प्रभु मेरे नारायण, कितना ही अलौकिक दृश्य, कितने ही मेरे भाग्य ऐसे हैं कि मैं आपकी दही हांडी में बंधी हूँ। और ऐसा कैसे हो सकता है प्रभु कि आप भोजन करें और मैं अपना स्वर ना करूँ। वो प्रसन्नता में, इतनी खुशी में बजने लग गई और उसने लाला को कहा कि प्रभु आप भोजन जब जब करें, आप मुझे ऐसा वरदान दें कि जब मेरी घंटी बजे तो ही आप भोजन स्वीकार करें। और मेरे लाल, मेरे कन्हैया इतने प्रसन्न हुए कि अब यही चलन हो गया, यही तब से यही एक आप ये कह सकते हैं कि भोग प्रभु मेरे लाला तभी स्वीकार करते हैं जब उनके भोजन में तुलसी दल या तुलसी पत्र या तुलसी की माला स्पर्श हुई हो या तुलसी दल हो और घंटी ज़रूर बजे तो ही मेरे लाल जो है, मेरे लाला भोजन स्वीकार करते हैं। तो ये थी घंटी बजने की जो महिमा है, घंटी क्यों बजाई जाती है उसके पीछे की कहानी। मेरे लाला की कहानी, मेरे लाला बहुत शरारती हैं और इस तरीके से घंटी ज़रूर बजाइए, जब भी भोग लगाइए, घर में पूजन करिए, कन्हैया की आरती करिए तो घंटी ज़रूर बजाइए। घर के हर कोनों में घंटी बजाइए। घर के हर कोनों में यदि आप धूप बत्ती, आरती और घंटी बजाती हैं तो कोई भी नेगेटिविटी आपके घर में कभी रह ही नहीं सकती है जी। तो ये था मेरा आज का वीडियो, आशा करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपने दूसरे व्लॉग में बहुत जल्दी, है ना गोपू बिहारी लाला? और ये देखिए मेरे गोपू विराजे हैं। <laughs> तो जी चलिए आज के वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और ये है मेरे घंटी बजाने का जो महत्व है मेरे लाला के भोग में, आरती में, पूजन में, वो मैंने आपके साथ में शेयर किया। तो जी चलिए मिलते हैं अपने दूसरे ब्लॉग में बहुत जल्दी। आज के लिए बस इतना ही। हरि बोलो, हरी हरि बोलो, हरी हरि बोलो जी।